एक दिन में 24 घंटे, एक घंटे में 60 मिनिट और हर मिनिट में 270 बच्चे इस रफ्तार के साथ साल 2023 में दुनिया की आबादी आठ अरब होगी यूँ तो 19 सदी की शुरुवात में ही वर्ल पॉपलेशन एक अरब हो गई थी लेकिन इसके महस 220 सालों बार विश्व भर में 8 अरब लोग होने जा रही हैं दुनिया के आबादी 2011 में 7 अरब हो गई थी तो वर्ल पॉपलेशन डे के मौके पर जानते हैं दुनिया के 8 अरब होने के पीछे के 5 एहम कारण आबादी की स्तेज रफ्तार के पीछे पहला कारण है जन्मदर का लगातार अधिक रहना 28 सदी से 20 सदी के अंत तक जन्मदर काफी तेज थी करीब 2500 साल पहले तक एक महिला औसतन 6 बच्चों को जन्म देती थी ये इस्तिथी 1500 वर्षों तक बनी रही इसमें मामूली से गिरावट आई 1950 में उस वक्त हर महिला औसतन 5 बच्चों को जन्म दे रही थी 1950 के बाद से जन्मदर लगातार गिरती रही आज दुनिया में एक महिला औसतन 2,5 बच्चों को जन्म दे रही है अगर हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखें तो पता चलता है कि साल 1770 में आम इनसान की मौत 28 साल में ही हो जाती थी वही अब 72 साल में होती है 28 सदी से ही पूरे विश्व में लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगातार बढ़ती आ रही है आज 30 देश ऐसे हैं जहां लोगों की आउसत उम्र 80 से जादा है और 100 देशों में आउसत उम्र 70 के पार है भारत में याकड़ा 69.7 है तीसरा कारण मृत्यूदर में लगातार कमी अगर मृत्यूदर के आखड़ों पर नज़र डालें तो पता चलता है कि 1950 में जहां 1000 में से 20 लोगों की मौत होती थी वहीं अब घटकर 8 हो गई है चौथा कारण कॉंट्रसेप्शन को लेकर महिलाओं में जानकारी का भाब पहले महिलाओं में कॉंट्रसेप्शन और प्रेग्नेंसी रोकने के तरीकों को लेकर काफी कम जानकारी होती थी जिसके कारण नव चाहते हुए भी जादा बच्चे होते थे एशिया, लाटन अमेरिका और आफरिका के प्रगती शील देशु की बात करें तो साल 1960 में मात्र 9 प्रतिशत मैरिट कपल ही कॉंट्रसेप्शन का इस्तमाल करते थे लेकिन 1990 आते आते हर दो में से एक शादी शुदा जूडे ने अन्चाही प्रेग्नेंसी रोकने के लिए कॉंट्रसेप्शन का इस्तमाल करना शुरू कर दिया आज कॉंट्रसेप्शन को लेकर महिलाएं काफी जाग रुख है दो हजार पंद्रा के आकड़ों के हिसाब से अब 64 प्रतिशत महिलाएं कॉंट्रसेप्शन का इस्तमाल करती हैं दुनिया के आबादी आठ अरब होने में पांचवा बड़ा कारण है शिशु मृत्युदर में भारी गिरा वटाना साल 1990 में हजार में से 93 बच्चों की मौत होती थी वहीं साल 2020 में ये आकड़ा सैतिस तक पहुँच चुका है ये अब तक का सबसे कम आकड़ा है तो ये थे पांच बड़े कारण जिनकी वजह से आज हमारी आबादी आठ अरब होने जा रही है क्योंकि सच करीब से दिखता है